Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT से पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस का टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 40 है। यदि आप इन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं, मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, एक नेतृत्व एक आचरण संबंधी प्रक्रिया है जो फोकस करती है, किस पर फोकस करती है नेतृत्व? अच्छे संबंध विकसित करने और बनाए रखने में, के निर्धारित लक्ष्यों के प्रति व्यक्तियों और समूह को प्रेरित प्रभावित करने में, कि समूह को परिस्थितिगत अभिलक्षणों में, के लक्ष्य निर्धारित करने और कार्य पूरा करने में। तो क्वेश्चन क्या है? नेतृत्व एक आचरण संबंधी प्रक्रिया है जो किस पर फोकस करता है? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, निर्धारित लक्ष्यों के प्रति व्यक्तियों और समूह को प्रेरित यानी प्रभावित करने में। दोस्तों, नेतृत्व के गुण में एक विशेष बात लोगों को प्रभावित करने की क्षमता द्वारा व्यक्त होती है। नेतृत्व प्रदान करने वाले व्यक्ति में यह विशिष्ट गुण होता है। लक्ष्यों को निर्धारित करने में स्वयं महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के साथ-साथ इनके प्रति व्यक्तियों और समूह को प्रेरित कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पेशेवर संस्थान का निर्णय किसके द्वारा किया जाता है? यानी एक पेशेवर संस्थान का निर्णय किसके आधार पर किया जाता है? सामाजिकता, समाज की सद्भावना पर, के अनुभव पर, की दक्षता के द्वारा, कि स्थान के द्वारा। तो दोस्तों, एक पेशेवर संस्थान का निर्णय में यह देखा जाता है कि उसकी दक्षता क्या है, उसकी एफिशिएंसी क्या है, इसके द्वारा किया जाता है, जो कुशलतापूर्वक उसके कार्य संपादन की क्षमता को प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक मूलभूत शर्तों में शामिल है। तो अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक मूलभूत शर्त क्या है? उपयुक्त आहार, व्यक्तिगत और घरेलू साफ सफाई, स्वच्छता, व्यायाम और आराम, ये सभी। तो दोस्तों, इसमें ये सभी ऑप्शन अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक मूलभूत भूमिका अदा करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन कौन सा घटक संतुलित व स्वस्थ जीवन के लिए उपयुक्त नहीं है? व्यायाम, पानी पीना, सिर्फ पाँच यूनिट शराब रोज लेना, रोज पीना, फल व सब्जियों का सेवन। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि कौन सा घटक संतुलित व स्वस्थ जीवन के लिए उपयुक्त नहीं है? तो यहाँ पे व्यायाम भी है, पानी पीना भी है, फल और सब्जियां भी से है, लेकिन सिर्फ पाँच मिनट, सिर्फ पाँच यूनिट शराब रोज पीना ये आपका स्वास्थ्य के लिए उपयुक्त नहीं है, ये नुकसानदायक है। यह अल्कोहल किसी भी प्रकार से मान नहीं है, चाहे वो कितना भी मात्रा में लिया जाए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल कूद में चोट कैसे आती है? ऑप्शन है अपर्याप्त प्रशिक्षण, तकनीक और उपकरण एंड जानकारी की कमी या लापरवाही, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों ये सभी कारणों से खेलकूद में चोट आती है एंड उपकरणों का गलत प्रयोग से भी आता है, सुधाओं, सुविधाओं का अभाव है, अपर्याप्त तकनीक उपकरण है, अपर्याप्त प्रशिक्षण नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सोशियोग्राम की माप करने का एक साधन है, यानी सोशियोग्राम किसके माप करने का एक साधन है? तो दोस्तों पिछले वीडियो में बता चुकी हूं, तो सोशियोग्राम किसके माप करने का साधन है? ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, समूह के सदस्यों के बीच संबंध और आकर्षण। सोशियोग्राम किसको माप करने का साधन है? समूह के सदस्यों के बीच संबंध और आकर्षण, ठीक है। सोशियोग्राम किसी समूह के अंतर्गत विभिन्न सदस्यों के बीच परस्पर अंतर्वैयक्तिक संबंधों को दृश्य चित्रात्मक रूप में व्यक्त करने का साधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति की उचित निर्णय लेने और आलोचनात्मक दृष्टि से विचार करने की क्षमता समझदारी कहलाती है। बौद्धिक, आध्यात्मिक, भावनात्मक, सामाजिक। इसमें ऑप्शन नंबर ए बौद्धिक सही हो जाएगा। कोई भी निर्णय लेने की क्षमता या आलोचनात्मक दृष्टि से विचार करने की क्षमता और समझदारी क्या कहलाती है? बौद्धिक क्षमता कहलाती है, ठीक है। किसी की आलोचना आप कब कर सकते हैं? जब आपके अंदर उस चीज का ज्ञान होगा और उसको आप आलोचना कर सकते हैं, तभी जब आपके पास बुद्धि होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विशिष्ट खेलकूद कार्यक्रम के अंतर्गत आते हैं?
मजे के लिए दौड़, स्वास्थ्य दौड़, एकता के लिए दौड़, जागरूकता के लिए दौड़। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सभी विशिष्ट खेलकूद कार्यक्रम के अंतर्गत आते हैं सभी ऑप्शन। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सकारात्मक खेलकूद माहौल के लिए सही अनिवार्य तत्व है? प्राकृतिक जलवायु दशाएं, समाज की संस्कृति और परंपरा, अधिकारियों और दर्शकों का रवैया और व्यवहार कैसा है, माता-पिता और खिलाड़ियों का रवैया और व्यवहार कैसा है। दोस्तों यहाँ पे सभी ऑप्शन सही हैं। सकारात्मक खेलकूद माहौल के लिए ये सभी अनिवार्य तत्व हैं। एंड इसके अलावा कौन-कौन से है कि जलवायु संबंधी समान दशाएं कैसा है, खेल नया है कि पुराना है, कि खेल अधिकारियों और दर्शकों का रवैया कैसा है, समाज की संस्कृति की परंपरा कैसा है, ये सभी ऑप्शन सही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक किसी क्षेत्र या देश में प्रतियोगिताओं के आयोजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? प्रशासनिक सुविधा, लोगों का संदर्भ, मौसम की स्थिति, निर्णायकों की उपलब्धता। तो कौन सा कारक किसी क्षेत्र या देश में प्रतियोगिता के आयोजन, दोस्तों कहीं आप प्रतियोगिता का आयोजन कर रहे हैं तो सबसे पहले देखेंगे कि वहां पे जलवायु कैसा है, धूप है कि छांव है कि वर्षा हो रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी मौसम की स्थिति सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा में जनसंपर्क आवश्यक है क्यों? शारीरिक योग्यता, स्वास्थ्य, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य, उपयुक्त सभी के लिए। तो उपयुक्त सभी के लिए जनसंपर्क शारीरिक शिक्षा में आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाली समय का सदुपयोग होता है, क्या होता है? निर्देशन कि पिकनिक कि जनसंपर्क कि उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे पिकनिक जो है वो खाली समय का सदुपयोग खाली समय में यूज होता है। पिकनिक प्रायः मनोरंजनकारी, शिक्षाप्रद या स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होते हैं और खाली समय का समुचित उपयोग होता है। जी डी बटलर के अनुसार मनोरंजन को इस प्रकार ही माना जा सकता है कि किसी भी प्रकार के खाली समय में समय को अनुभवों अथवा गतिविधियों जिसमें व्यक्ति विशेष अपनी रुचि के अनुसार स्वयं की संतुष्टि और मनोरंजन करता है, उसके लिए वो मनोरंजन है। चाहे वो कोई भी प्रकार का कार्य हो, आपको उसमें रुचि है, आपको उसमें आनंद आ रहा है, तो आपका खाली समय के लिए उसका सदुपयोग किसी काम में भी कर रहे हैं, आपको रुचि है, आनंद आ रहा है, तो आपका मनोरंजन है, यानी स्वयं की संतुष्टि हो रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल सामग्री के चयन में सबसे अधिक ध्यान में रखने वाला कारक है उसका मूल्य, स्रोत, उपयोगिता, गुणवत्ता। दोस्तों किसी भी खेल सामग्री का आप चयन कर रहे हैं या उसको खरीद रहे हैं या सबसे अधिक उसमें ध्यान क्या रखेंगे कि उसकी गुणवत्ता कैसी है, ठीक है, उसकी उपयोगिता कैसी है, ठीक है, उसकी गुणवत्ता का विशेष ध्यान दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियोजन प्रक्रिया का प्रथम चरण है। तो दोस्तों किसी भी चीज का प्रथम चरण होता है लक्ष्यों का निर्धारण करना। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बालक के किशोरावस्था के दौरान निम्नलिखित परिवर्तन आते हैं, वह परिवर्तन बताएं जिसे द्वितीयक लैंगिक विशेषता के रूप में चिन्हित किया जाता है। तो यहाँ पे option number A correct answer हो जाएगा, मूछें आना, यौनांग के आसपास बालों का उगना, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। ये सभी हार्मोनल चेंजेस के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों की शारीरिक बुद्धि बहुत तेज होती है कब? तीन वर्ष की आयु तक कि छह से दस वर्ष की आयु तक? तो इस दोस्तों इसमें ऑप्शन सही हो जाएगा, बच्चों की शारीरिक वृद्धि सबसे तेज तीन वर्ष की आयु तक होती है, सबसे तेज। इस उम्र में बच्चों का शारीरिक विकास तथा वृद्धि कोशिका विभाजन ऊतकीय वृद्धि के कारण सर्वाधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लड़कियों की वृद्धि सर्वाधिक तीव्रता से होती है लड़कों की अपेक्षा। किस उम्र में लड़कों से ज्यादा तेजी से बढ़ती हैं लड़कियां? यहाँ पे ऑप्शन नंबर हो जाएगा तेरह से उन्नीस साल की उम्र में, यानी कि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास का वह कौन सा चरण है जहां तक पुरुष और महिला शारीरिक कौशल और मानसिक परिपक्वता में लगभग बराबर होते हैं? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा लेटर चाइल्डहुड। लेटर चाइल्डहुड यानी कि दोस्तों लेटर चाइल्डहुड का मतलब जो प्यूबर्टी या एडोलेस प्री एडोलेसेंस होता है, प्री किशोरावस्था होता है, यानी कि नौ से लेकर तेरह चौदह वर्ष या बारह तेरह वर्ष तक के बच्चे बच, लड़के लड़कियों में शारीरिक कौशल और मानसिक परिपक्वता में लगभग बराबर होते हैं। तो यहाँ पे लेटर चाइल्डहुड या प्री एडोलेसेंस या प्यूबर्टी बोला जाता है। Option number D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल के अतिरिक्त ऊर्जा शक्ति के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? अतिरिक्त ऊर्जा यानी सरप्लस एनर्जी सिद्धांत दिया है हर्बर्ट स्पेंसर ने। Option number C correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? सरप्लस एनर्जी थ्योरी किसने दिया है दोस्तों? सरप्लस एनर्जी किसने दिया है यानी अतिरिक्त ऊर्जा, तो हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया है। यहाँ पे तो ऑप्शन नंबर ए गलत आंसर है, गलत सुमिलित है, यहाँ पे पहले में ही पता चल गया। अब इसके अलावा तो सब सही होंगे, जैसे कि कैथार्टिक थ्योरी यानी रेचन विरेचन थ्योरी अरस्तु ने दिया है, रिकैपिचुलेटरी थ्योरी यानी पुनः अवलोकन धारणा दिया है जी स्टैनली हॉल ने, इंस्टिंक्ट प्रैक्टिस थ्योरी मैकडूगल ने दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जो मनोरंजन गांवों, कस्बों और शहरों में रहने वालों के द्वारा नियंत्रित होकर समुदाय द्वारा वित्तीय सुविधाएं प्रदान कर आयोजित हैं, तो दोस्तों उसे सामुदायिक मनोरंजन कहते हैं। Option number B correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट में दोस्तों आपको मिलान करना है। सामुदायिक, एक तरफ है सामुदायिक मनोरंजन, व्यावसायिक मनोरंजन, संस्थात्मक मनोरंजन, थेराप्यूटिक मनोरंजन। दूसरी तरफ है अस्पताल, मनोरंजन पार्क, स्कूल और कॉलेज, ग्रामीण और शहरी। तो दोस्तों सबसे पहले देखिए सामुदायिक मनोरंजन। सामुदायिक मनोरंजन कहाँ पे होता है? ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में रहने वालों को नियंत्रित होकर समुदाय का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पे सामुदायिक मनोरंजन का हो जाएगा ए का फोर, ठीक है, ग्रामीण और शहरी। और बी है व्यावसायिक मनोरंजन। तो व्यावसायिक मनोरंजन में क्या हो जाएगा दोस्तों? मनोरंजन पार्क जो होता है एक प्रकार से व्यावसायिक मनोरंजन ही होता है। बी का टू हो गया। और संस्थापक, संस्थात्मक मनोरंजन, स्कूल और कॉलेज एक संस्था है, ये आपका संस्थात्मक मनोरंजन हो जाएगा। सी का थ्री। एंड थेरापेटिक मनोरंजन यानी थेरापेटिक यानी उपचारात्मक मनोरंजन कहाँ पे होता है उपचार? अस्पताल में। तो यहाँ पे डी का वन हो जाएगा। यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लोगों को मुक्त समय का रचनात्मक उपयोग करने के लिए प्रशिक्षित करना कहलाता है। तो मुक्त समय के लिए यानी खाली समय के लिए रचनात्मक उपयोग करने के लिए जो प्रशिक्षित करना कहलाता है वह है मनोरंजन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनोरंजन सिद्धांत के प्रणेता, प्रदाता कौन है? तो जी टी डब्ल्यू पैट्रिक। कौन है? जी टी डब्ल्यू पैट्रिक। ठीक है, तो दोस्तों मनोरंजन सिद्धांत के प्रणेता लॉर्ड केम्स तथा जी टी डब्ल्यू पैट्रिक का सशक्त मत तथा विश्वास है कि खेल का आधार मनोरंजन है। वे मनोरंजन को हमारे द्वारा गंभीर कार्यों के व्यय की गई ऊर्जा को पुनः ऊर्जा अर्जित करने के लिए प्रक्रिया मानते हैं। मनोरंजन यानी कि रिक्रिएशन, रिक्रिएशन मतलब री मतलब पुनः, क्रिएशन मतलब प्राप्त करना, पुनः प्राप्त करना, जो आत्म सुखी और मन की शांति के लिए आवश्यक होता है। इसके आगे भी वे कहते हैं कि अविशेष ऊर्जा को निकालने की प्रक्रिया को के बजाय खेल गतिविधियां ऊर्जा को पुनः निर्मित करती हैं। गंभीर शारीरिक या मानसिक कार्य के फलस्वरूप पैदा हुई थकान को खेल कर खेल दूर करता है। कार्य की गंभीर प्रकृति जीवन में बहुत उबाऊ होती है। इस सिद्धांत के व्याख्याकारों के अनुसार आधुनिक सभ्यता में खेलों का उबाऊपन दूर करने में विशेष महत्व है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। यदि पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।